हमने आपको यहाँ पे ट्रेन नंबर 2401 के बारे में कंप्लीट जानकारी दिया है। अगर आप किसी और ट्रेन के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। तो नमस्कार दोस्तों, मैं विजय शंकर चौहान स्वागत करता हूँ आप सभी का इस gyan गंगा यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम ट्रेन नंबर 02401 के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि ये गाड़ी कोटा से देहरादून के बीच चलती है और ये Covid-19 के तहत चलाई जा रही है। तो दोस्तों इसकी सारी इन्फॉर्मेशन मैं दूंगा, जैसे कि इस ट्रेन में कौन कौन से क्लास हैं, कौन कौन से कोच हैं, कौन से क्लास में आप इसका टिकट लेते हैं तो कितना आपको किराया जाने वाला है और इस गाड़ी के कितने स्टॉप हैं, कौन कौन से स्टॉप पे रुकती है। आज की इस वीडियो में आपको सारी जानकारी मिलने वाली है। सो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए और इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए। सो दोस्तों मैं इस चैनल पे IRCTC रेलवे से अपडेट और न्यू ट्रेन के बारे में जानकारी देते रहता हूं। तो दोस्तों इस ट्रेन की सारी इन्फॉर्मेशन पहले से ही हमने अपने यहाँ पे कंप्यूटर में लिख रखा है और यहाँ पे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस ट्रेन की सारी इन्फॉर्मेशन हमने यहाँ पे लिख रखा है। और ये जो गाड़ी है दोस्तों ये कोटा जंक्शन से चलती है देहरादून के लिए, जिसका नाम कोटा देहरादून स्पेशल ट्रेन रखा गया है, जो कि Covid-19 के तहत चल रही है और Nanda devi स्पेशल ट्रेन भी इस ट्रेन का नाम है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर फेयर और क्लासेस की हम बात करते हैं, जैसे कोच और क्लास के कौन-कौन से डिब्बे हैं, तो यहाँ पे दोस्तों इस गाड़ी में टोटल एसी कोच दिए गए हैं, फर्स्ट AC, सेकेंड AC और थर्ड एसी। यहाँ पे स्लीपर और टू सेकेंड यानी चालू डब्बे नहीं हैं। इस ट्रेन में सभी एसी कोच दिए गए हैं। दोस्तों अगर आप इसका फर्स्ट एसी में टिकट लेते हैं तो आपको दो हज़ार छः सौ पंचानवे रुपये फर्स्ट एसी का टिकट पड़ता है। वहीं दोस्तों अगर आप सेकेंड एसी में टिकट लेते हैं तो एक हज़ार छः सौ पाँच रुपये का, और अगर आप इसका थर्ड एसी में टिकट लेते हैं तो एक हज़ार चार सौ चालीस रुपये का पड़ने वाला है। दोस्तों यहाँ पे अगर तत्काल की बात की जाए तो यहाँ पे इस ट्रेन में फर्स्ट एसी का जो तत्काल कोटा है वो नहीं है, यहाँ पे केवल सेकेंड एसी और थर्ड एसी का है। और अगर आप सेकेंड एसी में तत्काल टिकट लेते हैं तो दो हज़ार साठ रुपये पड़ने वाला है, और अगर आप यहाँ पे थर्ड एसी में तत्काल टिकट लेते हैं तो एक हज़ार चार सौ पैंतालीस रुपये पड़ने वाला है। बात करें दोस्तों इस ट्रेन की चलने की, तो दोस्तों ये ट्रेन पर डे चलती है। आप किसी भी दिन चाहें तो इससे सफ़र कर सकते हैं। ये ट्रेन सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार, रविवार, यानी गाड़ी सप्ताह में पूरे दिन चलती है। आप किसी दिन भी इससे सफ़र कर सकते हैं। दोस्तों ये गाड़ी 760 किलोमीटर की दूरी 11 घंटा 45 मिनट में तय करती है और इस रूट पे दोस्तों इस ट्रेन का एवरेज स्पीड जो होता है वो 63 यानी तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से ट्रेन इस रूट पे चलती है। दोस्तों इस अगर ट्रेन के स्टॉपेज की बात किया जाए तो यहाँ पे टोटल इस गाड़ी के 13 स्टॉपेज हैं और यहाँ पे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि गाड़ी कितना बजे कौन से स्टॉप पे पहुँचती है। तो यहाँ पे जो सबसे पहला स्टॉप है दोस्तों वो है कोटा जंक्शन से ट्रेन चलती है।
सत्रह बज के पचपन मिनट पे। और यहाँ पे दोस्तों इस ट्रेन का दूसरा नंबर जो स्टॉप आता है वो है सवाई माधोपुर जंक्शन और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी पहुँचती है उन्नीस बज के पाँच मिनट पे। यहाँ पे दो मिनट का ठहराव लेती है और 108 किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका तीसरा नंबर स्टॉप आता है जो कि है गंगापुर सिटी और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी पहुँचाती है उन्नीस बज के पैंतालीस मिनट पे, दो मिनट का ठहराव लेती है, एक सौ बहत्तर किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका चौथा नंबर स्टॉप आता है जो कि है डॉन सिटी और यहाँ पे दोस्तों बीस बज के पंद्रह मिनट पे गाड़ी पहुँचती है, एक मिनट का यहाँ पे ठहराव रहता है और 216 किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका पांचवा नंबर स्टॉप आता है जो कि है भरतपुर जंक्शन और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी पहुँचती है बीस बज के पचपन मिनट पे, दो मिनट का ठहराव लेती है और दो सौ इक्यानवे किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका छः नंबर स्टॉप आता है जो कि है मथुरा जंक्शन और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी इक्कीस बज के चालीस मिनट पे पहुँचती है, दो मिनट का ठहराव लेती है और 324 किलोमीटर की दूरी यहाँ तक गाड़ी तय करती है कोटा से मथुरा तक। इसके बाद दोस्तों इसका सात नंबर स्टॉप आता है जो कि है हजरत निजामुद्दीन और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी पहुँचती है तेईस बज के पैंतालीस मिनट पे, यहाँ पे दस मिनट का ठहराव लेती है और इस यहाँ तक ये गाड़ी चार सौ अट्ठावन किलोमीटर की दूरी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका आठ नंबर स्टॉप आता है जो कि है गाजियाबाद और गाजियाबाद दोस्तों गाड़ी पहुंचाती है बारह बज के अट्ठाईस मिनट पे, दो मिनट का ठहराव लेती है और, और चार सौ इक्यासी किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका नौ नंबर स्टॉप आता है जो कि है MEERUT CITY और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी एक बज के आठ मिनट पे पहुँचाती है, यहाँ पे दो मिनट का ठहराव लेती है और यहाँ तक ये गाड़ी पाँच सौ अट्ठाईस किलोमीटर की दूरी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका दस नंबर स्टॉप आता है जो कि है MUZAFFARNAGAR और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी एक बज के उनचास मिनट पे पहुँचती है, दो मिनट का ठहराव लेती है और पाँच सौ तिरासी किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इस ट्रेन का ग्यारह नंबर स्टॉप आता है जो कि है रुड़की और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी पहुँचती है तीन बज के बारह मिनट में सुबह सुबह। यहाँ पे दोस्तों गाड़ी दो मिनट के लिए रुकती है और छः सौ सड़सठ किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इसका 12 नंबर स्टॉप आता है जो कि है हरिद्वार जंक्शन और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी तीन बज के अट्ठावन मिनट पे पहुँचती है और 708 किलोमीटर की दूरी यहाँ तक ये गाड़ी तय करती है। इसके बाद दोस्तों इस ट्रेन का लास्ट स्टॉप आता है जो कि है DEHRADUN और यहाँ पे दोस्तों गाड़ी 760 किलोमीटर की दूरी अपनी पूरी तय करती है, अपने डेस्टिनेशन को ये गाड़ी तय करती है। और दोस्तों जिस तरह से हमने आपको यहाँ पे ट्रेन नंबर 2401 के बारे में कंप्लीट जानकारी दिया है, अगर आप किसी और ट्रेन के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं एक ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।